राजपूतों ने अपनी बेटियों की शादी मुगलों से क्यों की? पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य के बाद दो शासकों मुगलों और राजपूतों के बीच एक वैवाहिक गठबंधन बन गया। चूंकि राजपूत धीरे धीरे राजनीतिक पकड़ खो रहे थे, इसलिए वे राजनीतिक लाभ के लिए अपनी बेटियों का व्यापार करने के लिए सहमत हो गए। राजपूत अपनी बेटियों को अकबर के शाही हरम में भेजने के लिए सहमत हो गए। मुसलमानों की कई पत्नियां क्यों होती हैं? कई सामाजिक कारणों से बहुविवाह की अनुमति है। हालांकि यह अनुमति से है, न कि कुरान में कोई दायित्व या सिफारिश है कि एक मुस्लिम पुरुष को बहुविवाह में शामिल होना चाहिए। पैगंबर मोहम्मद के समय ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि युद्धों में हजारों मुस्लिम लोग मारे गए। क्या मुसलमान अपने पहले चचेरे भाई से शादी कर सकते हैं? इस्लाम की पवित्र पुस्तक कुरान सूरा अन निसा में इस बात की काफी विस्तृत सूची दी गई है कि इस्लाम में किस प्रकार के विवाह निषिद्ध हैं, जिसमें आपके पिता की बहनें और भी शामिल हैं, आपकी माँ की बहनें और भाई की बेटियां और बहन की बेटियां और आपकी पालक माँ, लेकिन इसमें प्रथम शामिल नहीं है। क्या मैं केरल में अपने पिता की बहन की बेटी से शादी कर सकता हूँ? हिंदू कानून के अनुसार यह रिश्ते की निषिद्ध डिग्री के अंतर्गत आता है, लेकिन अगर कोई रिवाज है जो इसकी अनुमति देता है तो आप ऐसा कर सकते हैं। केरल में पिता की बहन की बेटी से शादी की इजाजत देने का रिवाज है। किस देश में कई पत्नियां होना आम बात है? अफ्रीका में बहुविवाह किसी भी अन्य महाद्वीप की तुलना में अधिक व्यापक है। पश्चिम अफ्रीका और मध्य अफ्रीका में बहुविवाह बेल्ट के रूप में जाने जाने वाले क्षेत्र में ये सबसे आम है। दुनिया में बुर्किना फासो, माली जैसे देशों में बहुविवाह का प्रचलन सबसे अधिक होने का अनुमान है। गैम्बिया, नाइजर और नाइजीरिया। सात सौ छियासी की उत्पत्ति कैसे हुई? इस्लाम धर्म में बिस्मिल्लाह यानी कि अल्लाह के नाम को सात सौ छियासी अंक से जोड़कर देखा जाता है, इसलिए मुसलमान इसे पाक अर्थात पवित्र एवं भाग्यशाली मानते हैं। कहते हैं यदि बिस्मिल्लाह अल रहमान अल रहीम को अरबी या उर्दू भाषा में लिखा जाए और उन शब्दों को जोड़ा जाए तो उनका योग सात सौ छियासी आता है।
ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए।